सो हेलो एवरीवन, बात करते हैं आज यहाँ पर टाइटन कंपनी लिमिटेड के बारे में। इस शेयर में मंडे को मुझे जहाँ तक लग रहा है थोड़ा अपटर्न मूवमेंट देखने को मिल सकता है। बताऊंगी आगे इस वीडियो में क्या न्यूज़ है वो और क्या इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है, ये भी आगे बताती हूँ। चलिए न्यूज़ पर चलते हैं directly, पहले फिर जाएंगे चार्ट पर। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये just fourth of October market close होने के बाद ये न्यूज़ आई है, ठीक है। तो यहाँ पर जो न्यूज़ आ रही है वो बताया जा रहा है क्वार्टर टू से रिलेटेड यहाँ पे अपडेट देखने को मिल रहा है। तो इन्होंने बताया इनका जो क्वार्टर टू में प्रोडक्शन है ज्वेलरी में, यहाँ पर जो इनके स्टोर एडिशन किया है, स्टोर यहाँ पर स्टोर की संख्या इन्होंने इंक्रीज़ की है क्वार्टर टू में। ज्वेलरी में इन्होंने ज्वेलरी फील्ड में 24 ऐड किए हैं, 24 स्टोर ऐड किए हैं एंड वॉच एंड वेयरेबल्स में 34 इन्होंने ऐड किए हैं अपने स्टोर। और आई केयर में भी देखेंगे टू ऐड किए हैं क्वार्टर टू में, मतलब यहाँ पर ये बता रहे हैं हम क्वार्टर टू फाइनेंशियल ईयर 2025 देख रहे हैं आप ऊपर। और एमर्जिंग बिजनेस में भी फोर इन्होंने स्टोर ऐड किए हैं। ओवरऑल 64 इन्होंने अपने स्टोर ऐड किए हैं क्वार्टर टू में, मतलब सितंबर क्वार्टर में। तो ऐसे में यहाँ पर आप देखेंगे ग्रोथ नज़र आ रही है 25% यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस में देखेंगे आप, ईयर ऑन ईयर बेसिस में कंपैरिजन हो रहा है, ठीक है। तो 25% का यहाँ पर इन्होंने ये स्टोर जो इनके स्टोर है इनको इंक्रीज़ किया है। तो ऐसे में इस शेयर चर्चा में रहने वाला है। हो सकता है यहाँ पर एक दो दिन में इस न्यूज़ का इम्पैक्ट देखने को मिला, अगर मंडे को ना दिखे तो, क्योंकि मार्केट भी अभी ज़्यादा स्टेबल नज़र नहीं आ रहा है। बाकी देखेंगे आप यहाँ पे जो इसके रिटर्न्स रही हैं वन डे में ठीक ठाक ही रिटर्न्स हैं और फाइव डेज़ में तो आप देख रहे हैं गिरावट देखने को मिली है। आगे बताती हूँ मैं इसके चार्ट, ठीक है, क्या सपोर्ट रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है। वन मंथ में भी रिटर्न्स नज़र नहीं आ रहे हैं, पास्ट सिक्स मंथ में ईयर टू डेट में कुछ खास रिटर्न्स नज़र नहीं आ रहा है। वन ईयर में fourteen percent fifteen percent ही रिटर्न्स रहा है, बट फाइव ईयर में यहाँ पे भी ठीक ठाक ही रिटर्न्स हैं one hundred ninety five percent. All time में आप देखेंगे eighty six thousand three hundred sixty three percent इसके रिटर्न्स रहे हैं। सो ये भी सही है, रिटर्न्स उस हिसाब से बढ़िया है। चलिए directly चलते हैं हम यहाँ पर क्या इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है। सो ये मैं आपको वीकली टाइम फ्रेम में बता रही हूँ, मतलब मिड टर्म पर्सपेक्टिव के हिसाब से बता रही हूँ। 3608 के अराउंड इसका एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नज़र आ रहा है और आप देखेंगे इसकी जो क्लोजिंग हुई है ये 3670 रुपीज़ के अराउंड हुई है।
सो वेट कीजिए इस स्टॉक में अभी। यहाँ पर थर्टी एट हंड्रेड फिफ्टी के अराउंड इसकी एक मेन रेजिस्टेंस है। अगर ये इसके अबाउ सस्टेन करता है on weekly time frame, okay, mid term perspective से बता रही हूँ मैं, अगर ये थर्टी एट हंड्रेड फिफ्टी के अबाउ सस्टेन करेगा तो तब ये आपको मैक्सिमम फोर थाउजेंड फिफ्टी के अराउंड जाता हुआ दिख सकता है मिड टर्म परस्पेक्टिव से। पहले तो यहाँ पे अगर ये थर्टी एट हंड्रेड फिफ्टी के अबाउट सस्टेन करे सो thirty nine hundred forty five के अराउंड जाता हुआ दिख सकता है। इसके अबाउट सस्टेन करेगा तो फोर्टी हंड्रेड फिफ्टी के अराउंड जाता हुआ दिख सकता है। सो वेट कीजिए इस स्टॉक में। पहला सपोर्ट तो वैसे थर्टी सिक्स हंड्रेड एट के अराउंड है एंड सेकंड सपोर्ट यहाँ पे thirty five hundred, thirty four hundred ninety के अराउंड कह सकते हैं। ओके, सो वेट कीजिए इस स्टॉक में। बाकी ये video only for education purpose से है। आई होप आप लोगों को समझ आई होगी, पसंद आई होगी। Thanks for watching this video.